अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ ईद के लिए एकदम khoyedar sevai जो बन के बहुत ही सुपर डिलीशियस तैयार हुई। इसके लिए मैंने दो लीटर अमूल का दूध लिया है और इसे एक बड़े बर्तन में मैं पलट लूँगी। दो लीटर दूध में दो किलो चीनी डालूँगी, आधा किलो सेवई। आप सेवई की मात्रा थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। मैं सेवई इसमें 400 ग्राम ही डालूँगी, तब थोड़ा सा रसीली होती है। अब मैं दो लीटर दूध लेने के बाद मैंने दो kg shugar डाली है। शुगर डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से चला देंगे कि तली में जो बैठी हो मिल जाए अच्छे से। फिर उसके बाद हम गैस पे चढ़ा देंगे और इसे लगातार पकाएंगे। जब इसमें बॉयल होना शुरू हो जाएगा तब हम इसमें आप लेमन जूस डाल सकते हैं या सिट्रिक एसिड डालें या तो फिटकरी। मैंने फिटकरी डाला एक टुकड़ा, उसे जैसे ही डालेंगे दूध हमारा फट जाएगा। उसके बाद हम इसे लगातार पकाएंगे कि जब तक हमारी चाशनी ना तैयार हो। इधर एक गैस, एक फ्लेम पे मतलब चाशनी तैयार हुई, दूसरी तरफ हम sevai भून लेते हैं। sevai को मैं आपको दिखाई नहीं हूँ, मतलब बता रही हूँ कि इसको हम ऐसे ही स्लो फ्लेम पे भून लेते हैं। ये ज़ीरो साइज़ की रहती है और सफ़ेद रहती है। भूनने के बाद ये गोल्डन हो जाती है। फिर अब उसके बाद मैंने एक बर्तन में ghee लिया, ghee को गर्म किया, उसमें तीन safed ilaichi, तीन laung डाला। उसके बाद मैं जो भुनी हुई sevai थी उसको ऐड कर दूंगी। अब हम इसे दोबारा ghee में भूनते हैं। भूनने के बाद हम इसे लगातार चलाएंगे कि ghee अच्छे से मिक्स हो। और एक बात और ख्याल करना है कि आपको फ्लेम एकदम स्लो ही रहना चाहिए। sevai बहुत जल्दी तली में पकड़ती है। ghee भूनने के बाद, वो sevai भूनने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। फिर दोबारा उसी बर्तन में हम मैंने ghee गरम किया, उसमें मैंने kaju badam कट करके रखे हुए थे। अब इसे हम ghee में खूब अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद फिर मैंने ghee में फिर लावा भूना है। लावा को मैंने मिक्सी में तोड़ लिया था छोटे-छोटे टुकड़ों में। और उसके बाद लावा को भूनने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। फिर उसके बाद मैंने कोकोनट रखा था छील के, उसे मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिया था। आप अलग से पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसे भी हम ghee में भून लेते हैं। सारे मेवे को हम ghee में इसी तरह से भून लेते हैं। बस हल्का ही ब्राउन करना है, ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है। बस कलर जैसे ही चेंज होगा हम कोकोनट को भी इसी तरह ghee से निकाल लेंगे। सारे मेवे को हम निकालने के बाद फिर अब मैंने जो शीरा बना के रखा था, चाशनी मैंने लगभग आधा घंटा पकाई थी, एकदम छूने पे पत-, गाढ़ी सी थी। अब इसमें मैंने sevai और सारे मसाले जो मैंने काट के रखे थे, भून के रखे थे, सब ऐड कर दिया और अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर देंगे। और फिर हम इसे ढककर रख देंगे गैस के फ्लेम पे दो मिनट तक, बस ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारा सब पहले ही से पका हुआ था। Thank you.